जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन railway की न्यू वैकेंसी के बारे में और इस वीडियो में बात करेंगे टीटीई की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन टीटीई की न्यू वैकेंसी के बारे में आप सभी को मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरा प्रोसेस समझ में आ जाए कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, इसका सिलेबस क्या रहता है, हर एक चीज आप सभी को इस वीडियो में क्लियर हो जाएगी। और आप सभी को सारी इन्फॉर्मेशन इस भर्ती के बारे में देते हैं क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट बेसब्री से इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं कि कब टीटीई की न्यू वैकेंसी रिलीज होंगी और कब इसके लिए हम अप्लाई करेंगे। तो आपको डेट भी क्लियर हो जाएगी, हर एक चीज आपको यहाँ पे क्लियर होने वाली है। तो आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं railway TTE recruitment 2023। तो इसके बारे में अपडेट आप सभी को दी गई है। लेटेस्ट अपडेट मैं आप सभी को यहाँ पे दे रहा हूँ। नंबर ऑफ वैकेंसीज की सबसे पहले बात आती है कि यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है। तो टोटल अगर हम बात करें तो ग्यारह हजार पांच सौ सतासी यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी है, जो कि अपने आप में काफी ज्यादा वैकेंसी है। साथ ही में आप सभी को बता दें कि ये प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और सभी जोन से ये नंबर ऑफ वैकेंसी कलेक्ट की जा रही है। अभी तक अगर हम बात करें तो ग्यारह हजार पांच सौ सतासी टोटल जोन की जितनी वैकेंसी अब तक रिसीव हुई है उसके अकॉर्डिंग ये डेटा है कि यहाँ पे ग्यारह हजार पांच सौ सतासी तो कम से कम आपके पदों पर भर्ती होगी। बाकी का अगर और जोन से और डेटा आता है तो वो वैकेंसी भी इसमें ऐड हो सकती है, यानी कि मिनिमम हम इतनी वैकेंसी मान के चल सकते हैं जिसमें टोटल पोस्ट आप देख सकते हैं। और ये वैकेंसी मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए रहेंगी, यानी कि इसके लिए मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके अलावा बात करें नेम ऑफ पोस्ट के बारे में तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने आप सभी को क्लियर कर दिया है कि टीटीई की वैकेंसी है, टीटीई यानी कि ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर की आपकी पोस्ट रहेगी। अब इसके अलावा यहाँ पे बात आती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिसमें सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसकी age limit क्या रहेगी, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट age लिमिट को लेके ये डाउट रहता है कि भाई हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आप age लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी कैंडिडेट जिनकी एज 18 से 30 साल के बीच में है वो सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपको 5 साल की उम्र सीमा में छूट मिलेगी, यानी कि 35 साल तक अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, अगर आप ओबीसी कैटेगरी हैं तो 3 साल की छूट मिलेगी, यानी कि 33 ईयर तक अप्लाई कर सकते हैं। तो मिनिमम जो आपकी एज होनी चाहिए वो 18 साल होनी चाहिए हर कैटेगरी के लिए। बाकी का रिजर्व कैटेगरी का अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाता है, तो इसके अकॉर्डिंग आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करें तो यहाँ पे फिर बात आती है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन मिनिमम कितनी होनी चाहिए, मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे टेंथ पास से भी अप्लाई कर सकते हैं, बट टेंथ के बाद आप सभी के पास या तो आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या फिर आपके पास आईटीआई होना चाहिए। अगर आपके पास डिप्लोमा या आईटीआई अगर आपने टेंथ के साथ कर रखा है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपके पास ट्वेल्थ पास होना चाहिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये दोनों क्राइटेरिया हैं, दोनों एजुकेशन क्वालिफिकेशन में से अगर आपके पास कोई भी है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, चाहे अकेला ट्वेल्थ हो या फिर आपके पास टेंथ के साथ आईटीआई या फिर डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल है और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन आप सभी को दे दी गई है कि जो भी मेल एंड फीमेल कैंडिडेट है इस क्वालिफिकेशन के साथ अगर आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से ये योग्यता ले रखी है तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। बाकी का बात आती है railway TTE selection process के बारे में, तो बहुत जगह आपने देखा होगा कि कहीं कहीं आपको इंटरव्यू भी दिखा दिया जाता है कि इसके लिए इंटरव्यू होगा। तो ये पहले होता था, बिल्कुल बात सही है कि पहले आपका इंटरव्यू हुआ करता था टीटीई की पोस्ट के लिए, बट अब यहाँ पे आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, केवल दो फेजेस यहाँ पे आपके रहेंगे। पहला फेज आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन रहेगा और नंबर सेकंड आपका डीवीएन मेडिकल, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड मेडिकल, दो फेज में आपकी पूरी भर्ती कंप्लीट होगी। तो बहुत ही सिंपल एंड इजी प्रोसेस है भर्ती होने का भी, तो आप सभी के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। फिर बात आती है पे स्केल, तो यहाँ पे पे स्केल बावन सौ से बीस हजार उन्नीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब होती है, यानी पर मंथ अगर हम बात करें तो तीस से पैंतीस हजार रुपए पर मंथ आपको यहाँ पे लगभग सैलरी मिलती है। और डिपेंड ये भी करता है कि आप किस लोकेशन पे हैं, तो लोकेशन के अकॉर्डिंग भी आपकी सैलरी डिसाइड होती है। तो ये आपकी लगभग इन हैंड सैलरी आती है, क्योंकि एचआरए वगैरह जो भत्ते वगैरह होते हैं वो सारे भत्ते ऐड करके लगभग आपकी इतनी सैलरी पहुंच जाएगी। इसके अलावा एप्लीकेशन फीस की बात करें, इसके अलावा अगर आपके एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को यहाँ पे पाँच सौ रुपये फीस पे करनी होती है। बाकी का अगर आप एससी एसटी पीडब्ल्यूडी या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो आपको ढाई सौ रुपये यहाँ पे पे करनी होगी। बाकी का फीमेल कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करें उन्हें भी यहाँ पे ढाई सौ रुपये फीस पे करनी होगी। इसके अलावा बात आती है आपके टीटीई की एग्जामिनेशन सिलेबस के बारे में कि इसका सिलेबस क्या होता है। सिलेबस के बारे में काफी ज्यादा डाउट है, तो यहाँ पे सिलेबस में आप सभी को सारी चीजें क्लियर कर देता हूं कि देखिए यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव टाइप आपका क्वेश्चन होता है और टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं टू हंड्रेड। टू हंड्रेड के लिए 200 मार्क्स आपको दिए जाते हैं, यानी हर एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर आपको दिया जाता है। वन बाई थर्ड की आपकी नेगेटिव मार्किंग होती है। ये दो तीन चीजें आपको पहले क्लियर हो जानी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे टोटल आपके पांच सब्जेक्ट होते हैं, एक आपका general awareness, arithmetic, technical ability, reasoning ability and आपका जनरल इंटेलिजेंस। तो ये पांच सब्जेक्ट आपके होते हैं, 40-40 क्वेश्चन यहाँ पे डिवाइड होते हैं हर एक सेक्शन में। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हो गए 200। तो हर एक सेक्शन के लिए बराबर नंबर आपको दिए जाते हैं, यानी 200 मार्क्स का आपका पेपर होता है। और पूरा पेपर यहाँ पे दो घंटे का होगा, सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, वन बाई थर्ड की आपकी नेगेटिव मार्किंग है, ये आपको समझ लेना चाहिए। तो आप इसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। ये पांचों सब्जेक्ट आपको अपने दिमाग में लेके चलने हैं, general awareness, arithmetic, technical ability, reasoning ability and general intelligence. तो ये आपके टोटल सब्जेक्ट मैंने आप सभी को क्लियर कर दिए हैं कि कौन कौन से टॉपिक होंगे, कितने क्वेश्चन आप सभी के रहेंगे और नेगेटिव मार्किंग कितनी है। तो वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग आप सभी को जरूर से ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं और आगे आप सभी को बताते हैं। तो यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस वाला पार्ट यहाँ पे आप सभी को दिखा रहा है और वन बाई थर्ड की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये ऑलरेडी मैंने आप सभी को क्लियर कर दिया है। बाकी का बात आती है अप्लाई करने के लिए, तो आप सभी को बता दें कि हर बार की तरह ये आरआरबी की वेबसाइट से ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
आप अप्लाई करने के लिए अगर इससे पहले जरूरी चीजें यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स में आप सभी के साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें, ऑनलाइन अप्लाई करने की जो डेट है अभी तक अनाउंस नहीं की गई है। अगर कोई आपको अनाउंस बता रहा है कि अनाउंस हो चुकी है, इस डेट से अप्लाई हो रहे हैं, तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आप सभी को बताया कि जोन वाइज जो वैकेंसीज हैं वो वैकेंसीज कलेक्ट की जा रही है और उसके अकॉर्डिंग जो डेटा रिसीव हो रहा है उसके अकॉर्डिंग आरआरबी काम करेगा। तो सबसे पहला काम है कि सभी से जोन वाइज वैकेंसी कलेक्ट होना। अब तक ग्यारह हजार पांच सौ सत्तासी जो पोस्ट है वो अब तक कलेक्ट हो चुकी है, उसके अकॉर्डिंग ये डेटा है जो मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं, जिससे कि आप अपनी तैयारी शुरू कर पाएं और आप सभी को इसके बारे में पता चल पाए। बाकी का जब आपकी वैकेंसी आएंगी तो उसके अकॉर्डिंग लगभग तीस दिन का समय आप सभी को मिलेगा अप्लाई करने के लिए। अब बहुत सारे कैंडिडेट का एक सवाल सबसे ज्यादा पूछा जाएगा कि ये बता दीजिए सर कि कब से फॉर्म इसके अप्लाई हो सकते हैं। तो देखो, एक्सपेक्टेड अगर मैं बात करूं तो कम से कम आप ये मान के चलो कि तीन से चार महीने अभी आपके लग सकते हैं। ये वैकेंसी अभी आपकी रिसेंटली ऐसा नहीं है कि दस बीस दिन या एक आध महीने में आ जाए, ये पॉसिबल नहीं है। मैं आपको क्लियर बोल रहा हूं, अभी इसमें तीन से चार महीने का समय लग सकता है या इससे भी ज्यादा का समय लग सकता है, क्योंकि ये भर्ती आप सभी को पता है पहले जो इसका प्रोसेस था बिल्कुल अलग हुआ करता था। अभी जब इतने पदों पर ये भर्ती होगी तो इसमें काफी सारे बदलाव आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो इस पे जो भी गवर्नमेंट का डिसीजन होगा उसके अकॉर्डिंग चीजें आप सभी के सामने आएंगी और नोटिफिकेशन वगैरह में काफी बदलाव देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि पहली बार टीटीई की इतनी बड़ी भर्ती होने जा रही है। आप सभी को ये पूरी इंफॉर्मेशन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया गया है, वहां से जाके आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और पूरी चीजें रीड आउट कर सकते हैं, जिससे कि आपकी ऑलमोस्ट हर एक डाउट क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि जो बच्चे टीटीई की वैकेंसी को लेकर परेशान थे और काफी सारे जो डाउट आ रहे थे वो सभी डाउट इस वीडियो में कवर हुए होंगे कि कब से आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, एज क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सिलेबस क्या है, हर एक चीज को इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि फ्यूचर में इससे रिलेटेड अगर कोई भी अपडेट आए तो रियल ऑथेंटिक तरीके से आप सभी को सबसे पहले मिल जाए। अगर आप चाहें तो हमारा टेलीग्राम और इंस्टाग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।